पहले के ज़माने में दाल सब्ज़ी बहुत कम होती थी।
<laughs> गिरने मत देना, ठीक है? तो ये देखिए पापा के हाथ कितने काले हो गए हैं।
जिनका बड़ा परिवार रहता था वो उखल में कूट के बनाते थे।
नमस्ते everyone, this is Ashutosh Negi. आप देख रहे हैं namaste pahad, नमस्ते फ्रॉम पहाड़ों की धूप लगती हसीन वादियों से। अभी मैं जा रहा हूँ अपने खेत में मोया लगाने के लिए। मेरी माँ, मेरी चाची, मेरे पापा सभी लोग चले गए हैं खेत में। और ये देखिए सुबह का नज़ारा कितना प्यारा है, सामने पहाड़ों से धूप आ रही है, तो हमको उसी साइड जाना है जहाँ पे धूप आ रही है। और वो मेरे घर से इतनी दूर है। ये देखिए यहाँ जो खेत आपको दिख रहे हैं, इन्हीं खेतों में हमको मोया लगाना है। तो चलिए खेत में चलते हैं और आपको दिखाता हूँ कि मोया कैसे लगाते हैं और क्या-क्या होता है खेत में। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि ऐसी वीडियो आपके लिए मैं लाता रहूँ। अभी पहुँच गया हूँ मैं खेत में और ये जो आपको बड़ा वाला खेत दिख रहा है, ऐसे हमारे यहाँ पर चार खेत हैं। तो चार खेतों में हमको आज मोया लगाना है। तो इस खेत में मेरे पापा और मेरी चाची ने अब तक इतना मोया लगा दिया है और कुछ ऐसे लगाते हैं। इस पर दो रस्सियाँ हैं, आगे से दो आदमी खींचेंगे। बैलों से भी लगा सकते हैं, पर जब आदमियों से हो जाता है तो बैलों की ज़रूरत नहीं होती। जब ये बड़ा हो जाता है और मोया नहीं लगता तब बैलों से लगाते हैं। तो चलिए मैं भी चलता हूँ मोया लगाने के लिए। और ये देखिए जो खरपतवार होती है ना, वो ऐसे उखड़ जाती है। बड़ी मुश्किल से हमने एक खेत में लगाया है। अब ये जो बड़ा वाला खेत है इसमें लगाना है, फिर दो खेत और हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा धूप होने लग गई है। ये वाला खेत भी पूरा लगा दिया है। अब ये है और ये है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा धूप हो रही है तो हमने एक पानी का ब्रेक लिया है। और ये रहा मेरा घर यहाँ ठीक सामने। तो आज का मोया पूरा लग चुका है और चार खेत हमने लगाए हैं। काफ़ी बड़े ये खेत थे, एक नीचे था, तीन यहाँ पे थे। यहाँ बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा धूप होने लगती है, तो अब घर चलते हैं क्योंकि मोया वाला काम पूरा हो गया है। पहुँच चुका हूँ मैं अपने घर पे और दस बज चुके हैं। कालू आजा आजा आजा। कालू को हमारी बहुत ज़्यादा खुद लगती है, जैसे हम इधर उधर जाते हैं और घर आते हैं तो ये खुश हो जाता है। अभी घर पे कोई नहीं था इसीलिए अकेला महसूस कर रहा होगा। और मेरी माँ भी आ गई है गेहूं का भारा लेके। अभी शाम के साढ़े चार हो चुके हैं और मौसम पूरा ख़राब हो गया है। दिन में जब हम खेत गए थे तब बहुत तेज़ वाली धूप हो रही थी और अभी का मौसम कुछ ऐसा है, बादल बहुत तेज़ गरज रहे हैं और बारिश आ रही है, काफ़ी देर से बारिश आ रही है। तो यहाँ पर ये लोग गेहूं की मुट्ठी कर रहे हैं क्योंकि बाहर का काम अभी होगा नहीं। यहाँ पर इतने सारे गेहूं हैं और इस साइड भी इतने सारे गेहूं हैं। तो यहाँ पर बरामदा है, तो यहाँ पर आराम से मुट्ठी कर रहे हैं। और आज निकता भी लगी हुई है, है ना निकता?
मैं रोज रोने लगी हूँ।
ना ना आज ही दिखी मुझे।
तो इनके वाल की बाहर का काम नहीं कर सकते।
बाहर का काम कहाँ करेंगे, मोया जाना था ना।
तो ये तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है अगर बरखा नहीं भी रोती है।
<laughs> तो निकता कह रही है कि तुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होनी थी अगर बारिश नहीं भी रहती।
अभी तक तो केवल बारिश आ रही थी, अब मोटी वाली बारिश आने लग गई है और ये सबसे ख़राब होती है। सुबह हमने जो मोया लगाया उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, अब उसमें बहुत ज़्यादा खरपतवार आएगी। जो कच्चे गेहूं रहते हैं उनसे एक डिश बनती है, उसका नाम होता है ऊमी। यहाँ पर कच्चे गेहूं की दो तीन मुट्ठियाँ रखी हुई है। इनको हम चूल्हे पर पकाएंगे और इनके अंदर का जो गेहूं होगा वो पक के बहुत टेस्टी होगा। इसको मेरी भाषा में ऊमी बोलते हैं। थोड़ी देर में हम इनको पकाएंगे और आपको बताऊंगा कि गेहूं से ऊमी कैसे बनाते हैं। ऊमी बनाने के लिए इनको चूल्हे पर पकाना होगा, उससे पहले इनको काटना है क्योंकि ये बहुत लंबे हैं। तो इनको हमने काट के छोटा कर दिया है और ये प्यारी लग रही है। तो यहाँ पर निकिता आग जलाने लग गई है और निकिता ही इनको पकाएगी। ठीक है निकिता?
हाँ।
तब से दस मिनट हो गए हैं और निकिता ने अभी तक आग नहीं जलाई है। निकिता क्या होगा,
जगणी
कब पकाएंगे हम इनको?
पकाएँगे।
तो आग जल चुकी है और अब हम पकाएंगे ऊमी। कुछ ऐसे निकिता चल घुमा उसको अच्छे से, बढ़िया बढ़िया, गिरने मत देना, ठीक है?
यार फुकी
कोई बात नहीं, चल चल चल, घुमा घुमा घुमा, शाबाश। तो निकिता को भी हम ये सिखा रहे हैं क्योंकि धीरे धीरे ये चीज़ें ख़त्म होती जाती हैं, मतलब बच्चे नहीं सीख पाते हैं। पिछले साल तो हमने बनाई भी नहीं थी।
इतना ज़्यादा आग जगाने ज़रूरत नहीं है।
वही तो तूने कितना बड़ा अगेठा किया, धुएं में नहीं। अगर आपके यहाँ भी ऐसा होता है तो आप कमेंट में बता सकते हैं, और आपके यहाँ इस चीज़ को क्या नाम से जानते हैं वो भी आप कमेंट में ज़रूर लिखना। बस हो गया होगा, हो गया होगा, इसमें डाल उसको। पकाने के बाद इसको हम एक सूपे में डाल देंगे, फिर बाद में इसको साफ करेंगे। निकिता खुश हो रही है क्योंकि ये काम निकिता पहली बार कर रही है। तो कुछ बालियां यहाँ चूल्हे में गिर जाती है तो उनको चिमटे की मदद से उठा लेंगे। तो अब इनको पकाने की मेरी बारी है और ये देखो, वाह। तो इसको पकाते टाइम बहुत अच्छी वाली खुशबू आ रही है। तो अभी हमने सारी मुट्ठी पका दी है। बाबा ने यहाँ पर बीजों को अलग कर दिया है। इनकी ऐसे मंडाई करनी पड़ती है तब जाके बीज अलग होते हैं, और इसको करने के लिए एक्सपीरियंस चाहिए होता है क्योंकि हम लोग तो नए हैं इसलिए हम उतने अच्छे से नहीं कर पाते। तो पापा आए, पापा ने ये काम कर दिया
है?
और अभी इसको हम और बारीक करेंगे, फिर इसको साफ करेंगे। तो ये देखिए पापा के हाथ कितने काले हो गए हैं।
एक दाना भी है।
एक्चुअली क्या है कि इस बार के गेहूं में उतने बीज नहीं हैं, इसीलिए ये केवल भूसा भूसा आ रहा है। निकिता कब से इंतज़ार कर रही है कि कब उमी बनेगी, कब वो खाएगी।
के
पकाने के बाद जो बालियों के कीस रहते हैं वो निकल जाते हैं, पर कुछ इसमें बच जाते हैं, तो इसको अच्छे से साफ करना पड़ता है, वरना अगर गले में फंस गया तो बड़ी आफत आ जाएगी। इसको बड़ी सावधानी से बनाया जाता है। तो इसको साफ करेंगे और ये देखिए सारा भूसा उड़ने लग गया है। जो भी काला भूसा था वो उड़ गया है। अब जाके केवल गेहूं के बीज बचेंगे। तो कैसे बन रखी हैं, अच्छी पक रखी हैं कि नहीं पक रखी?
ठीक है। बस बजे काचो हो ऐसे।
तो जब भी नई फसल का पकवान बनता है सबसे पहले उसको देवताओं के पास रखना पड़ता है और फिर खाना पड़ता है। कलम काफल रखना भूल गए थे तो एक कमेंट आया था।
हाँ।
<laughs> तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है।
सच्ची मैं बोल रहा मैं भी बनो का फलदान बिसरा
तो इसको हम तब से साफ करे जा रहे हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे ये हैं। अभी ये साफ करने का काम महिलाएं बहुत अच्छे तरीके से करती हैं। ये देखो कितना सारा भूसा निकलने लग गया। तो निकिता की चाय भी बन गई है। मेरे लिए कहाँ है निकिता?
ए मेरे कबा होना वो तो डंग पता
<laughs> इतना फुल गिलास। तो चलिए उमी बन के तैयार हो गई है और कुछ ऐसी दिख रही है फाइनल उमी। चलो भाई अब बांटो।
बाहर क्या निकाल
निकिता जल्दी आ उमी खाने। तो चलिए हम भी निकालते हैं और
ए मैंने बाटी ना गुड़ वा जर देखी भी या
टेस्ट करते हैं। आराम से खाना रहे, इसमें वो भी है। तो निकिता की पकाई हुई उमी और मेरी पकाई हुई उमी है निकिता।
हाँ।
तो चलिए टेस्ट करके देखते हैं कि कैसी हो रही है। वाह, अगर आपने कभी मक्का पका के खाया होगा तो सेम वैसा ही स्वाद आ रहा है, लाजवाब। तो उमी जो है वो पहले के ज़माने में बहुत ज़्यादा बनाते थे, माँ और पापा कह रहे हैं लोग इसको बासी भी खाते थे। तो कुछ कहना चाहोगे इस पे?
क्या कहना?
दाल भी बनाते थे।
हाँ ये दाल बन इसकी दाल बना के भात में खाया करते थे, रोटी में।
अरे वाह।
इसको पीस के इसको चूल्हे में भून के दाल की तरह मिर्च मसाले डाल के दाल भी बनाया करते थे भात में या रोटी में खाने के लिए। पहले के ज़माने में दाल सब्जी बहुत कम होती थी, इसको ऐसे नमक डाल के अच्छा होता था।
तो चलिए अब मैं भी इसमें नमक डालता हूँ, वो भी काला नमक।
बहुत बढ़िया हुन्छ
इसकी तो दाल नहीं बनाएंगे क्योंकि दाल अब आसानी से मिल ही जाती है।
पहले जमाना में तो मैं रोटी खाना साधन ज़्यादा सुननी छो क्या, माने पहले वाला दाल जने भुजी बहुत कम से क्या। जिनका बड़ा परिवार रहता था वो उखल में कूट के बनाते थे, अच्छी तरह भून के।
पहले के ज़माने में इतने खाने पीने के संसाधन नहीं रहते थे, तो जो भी चीज़ें मिलती थी उसी में काम चला लेते थे।
हम्म।
जो छोटे परिवार रहते थे वो आप ही ओखली में कुट जाते थे।
<laughs> तो अभी इसमें मैंने तेल और काला नमक मिला दिया है, तो सबको चखाते हैं कि कैसा हो रहा है। ले निकता टेस्ट कर, बता कैसा हो रहा है खा के।
ले बड़े हुए रे। ले लो
ना ना
<laughs> ले
जा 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 मैं मैं ये तो काफल की तरह हो रहा है।
निकता मतलब झूठ बोल रही थी कि खराब हो रहा है।
एम सी ते भी आया ते बात ते वालवा ते भी गाल आज का।
हम्म, ले
तेल को टेस्ट ज़्यादा आउनु।
कैसा हो रहा है।
बढ़िया।
नमक टेस्ट बढ़िया आउनु।
तो चलिए आज के वीडियो को इतना ही रखते हैं। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में। अगर आपको ये ऊमी वाली वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए जगड़वाल, जय उत्तराखंड, जय हिंद। Thank you for watching. Instagram namaste pahad पर जरूर फॉलो करना।